ओम शांति। हमारा अभी का विषय है समय को शिक्षक ना बनाए। प्यारे बाबा कहती हैं समय प्रमाण अभी बेहद की वैराग्य वृत्ति का इमर्ज होना अति आवश्यक है। बाबा ये भी चाहते हैं कि बच्चे समय को शिक्षक ना बनाएं, क्योंकि इससे मार्क्स कम हो जाते हैं। कई बच्चे कहते हैं कि समय आएगा तो कर लेंगे, हो जाएगा। बाबा कहते हैं ऐसे तो दुनिया की अन्य आत्माएं भी कहती हैं, वो भी समय अनुसार करेंगी, लेकिन आप बच्चे समय का इंतजार न करें, क्योंकि आप विश्व शिक्षक के मास्टर विश्व शिक्षक बच्चे हो, आप रचयिता हो, समय आपकी रचना है। तो हे रचयिता आत्माएं, अपनी रचना को अपना शिक्षक मत बनाओ। प्यारे ब्रह्मा बाबा ने समय को कभी भी शिक्षक नहीं बनाया। उनकी वैराग्य वृत्ति आदि से लेकर के अंत तक एक रस बनी रही। यज्ञ की स्थापना में जब बाबा ने तन मन धन संपूर्ण रूप से समर्पित किया तो रिंचक मात्र भी लगाव नहीं रखा। तन के लिए बाबा क्या बोलते रहे? ये मेरा तन नहीं है, ये बाबा का रथ है। मैं खाना खाता हूं ऐसा नहीं बोला, बाबा के रथ को खाना खिला रहा हूं। बाबा का भंडारा है, भोलेनाथ का भंडारा है। तो एक एक शब्द में वैराग्य वृत्ति झलकती रही। मन तो बाबा का सदा मन मना भव था ही, और धन संपूर्ण समर्पण करने के बाद कभी संकल्प में भी नहीं आया, कभी वर्णन भी नहीं किया कि मेरा धन मैंने लगाया।
धन में मेरापन रख करके अपने लिए कभी एक रुपए की चीज भी यूज नहीं की। माताओं बहनों को विल किया है, माताएं बहनें जिम्मेवार हैं, सदा यही कहते रहे। प्रकृति दासी होते हुए भी अपने लिए कोई स्पेशल सेल्वेशन नहीं ली, सदा साधारण रहे, अपने प्रति कोई साधन कार्य में नहीं लगाया। कपड़े भी अंत तक साधारण रहे, कभी भी बदले नहीं किए। मकान बनाया तो वो भी बच्चों की सेवा में लगा दिया। बच्चे कहते रहे बाबा आप नए मकान में आ जाओ, लेकिन सुनते हुए भी उपराम रहे। अगर बच्चों ने बहुत स्नेह दिखाया कि नहीं बाबा आपको नए मकान में आना ही होगा, तो कहा नहीं, बाप पुराने में ही रहेगा, नए मकान तो बच्चों के लिए हैं। और फिर जब अंत में घर जाने का समय आया, वतन जाने का समय आया, तो भी बच्चे सामने थे, बच्चों के हाथ में हाथ था, अनन्य बच्चे सम्मुख खड़े थे, लेकिन आत्मा अव्यक्त हो गई, उपराम हो गई। किसी लगाव की रस्सी ने, मोह की रस्सी ने बाधा नहीं डाली। न्यारी आत्मा एकदम जैसे देह से अलग हो गई। तो बाबा ने कहा फॉलो फादर। ब्रह्मा बाबा इतने बच्चों की जिम्मेवारी संभालते हुए, इतनी परिस्थितियों का सामना करते हुए पास विद ऑनर हो गए। तो बाबा ने कहा बच्चों की तो अभी लगाव की सूक्ष्म रस्सियां हैं, ये सोने की रस्सियां ऐसी हैं जो अनुभव भी नहीं होती हैं, सोने की सूक्ष्म महीन तारी हैं। और कई बच्चे तो मानते ही नहीं है कि ये लगाव है, वो तो ये कहते हैं कि ये तो होता ही है, ये तो चलता ही है। लेकिन बाबा का कहना है कि सूक्ष्म चेकिंग करके इन लगावों से भी मुक्त हो जाओ। बच्चे सोचते तो हैं कि होना है, बच्चों की चाहना है कि लगाव मुक्त हो जाए, लेकिन चाहना में और करने में बैलेंस नहीं है।
चाहना का पलड़ा भारी है और करने का पलड़ा हल्का है। कारण क्या है? कारण वही है कि बेहद की वैराग्य वृत्ति इमर्ज नहीं रहती है। इमर्ज होती हैं फिर मर्ज होती हैं। इसलिए दृढ़ संकल्प करो कि इसको इमर्ज रखना ही है। अगर समय के अनुसार वैराग्य वृत्ति आएगी तो केवल पास मार्क्स मिलेंगे, पास विद ऑनर नहीं हो सकेंगे। बाबा ने कहा समय की रफ्तार तेज है और पुरुषार्थ की रफ्तार कम है। चेकिंग करते हैं लगाव की, मोटे-मोटे लगाव को चेक कर लेते हैं, मुक्त हो जाते हैं, लेकिन महीन लगाव के धागों से बंधे रहते हैं। बाबा कहते हैं कि बच्चों का एक बहुत सुंदर गीत है, वतन में उड़ के आ जाएं, वतन में उड़ के आ जाएं। बाबा जब ये गीत सुनते हैं तो सोचते हैं कि बच्चों को वतन में बुला लें, लेकिन अगर लगाव से मुक्त नहीं हुए होंगे तो ये लगाव उड़ने नहीं देगा और फिर ना इधर के रहेंगे और ना उधर के रहेंगे। इसलिए दृढ़ता से लगाव से मुक्त बनो। वैराग्य मन का होना चाहिए। अगर प्रोग्राम प्रमाण वैराग्य आता है तो वो अल्पकाल का होता है, स्थायी नहीं होता है। कई बच्चे अपने लगाव की चेकिंग करते हैं लेकिन समझ ही नहीं पाते कि ये लगाव है। तो बाबा कहते हैं संपूर्णता के दर्पण में लगाव की चेकिंग करो, अभी किनारों को छोड़ो, उपराम बनो, न्यारे बनो। अभी समय अंतिम नजारे दिखा रहा है, तो समय की घंटी सुनो और जो ब्रह्मा बाप ने किया कदम पे कदम रख उनको फॉलो करो। बाबा ने कहा कि जो बच्चे चक्रवर्ती बन चक्कर लगाते हुए बेहद की सेवा करते हैं उनका पद उन बच्चों से ऊंचा हो जाता है जो एक ही स्थान पे रह करके सेवा करते हैं। तो चक्रवर्ती बनो, ये ख्याल मत करो कि हमारे पीछे से क्या होगा, ये सेवा मेरी ही है, मैं ही कर सकता हूँ, मेरे सिवाय और कोई नहीं कर पाएगा। ये भी उस सेवा से लगाव है। अपने ऐसे साथी तैयार करो जो आपके जाने के बाद उन सेवाओं को सुचारू चला सके। ब्रह्मा बाबा के जीवन को देखिए, क्या बाबा ने संकल्प किया कि मैं चला जाऊंगा तो पीछे से क्या होगा? बिल्कुल नहीं। एक सेकंड में उपराम हो गई, न्यारे हो गई, डिटैच हो गए, कोई संकल्प नहीं आया। पहले भी डिटैच थे और डिटैच होने का बाबा ने एग्जाम्पल स्थापन किया। जब बाबा अव्यक्त हुए तो और ही बच्चों के मन में कई संकल्प उठे कि अब मुरली कहाँ से आएगी, अब मधुबन में आके क्या करेंगे, अब पालना कौन करेगा। लेकिन ब्रह्मा बाबा को तो निश्चित था कि पहले भी जो हुआ वो ठीक हुआ, आगे भी जो होगा वो अच्छा होगा। तो आप बच्चों को भी ये दृढ़ निश्चय होना चाहिए कि जो होगा वो बहुत अच्छा होगा। और देख रहे हो ना, सब कुछ बहुत अच्छा हुआ। फिर बाबा ने कहा कि जो बच्चे मनसा वाचा कर्मणा निस्वार्थ भाव से सुख देने की सेवा करते हैं उनको बहुत दुआएं मिलती हैं। निर्विघ्न सेवा का खाता बहुत जमा होता है, ऑटोमेटिक इससे मार्क्स बन जाते हैं। और जो मेहनत कर कर के सेवा करते हैं उनसे इतना जमा नहीं होता है। तो दृढ़ संकल्प करो कि दुआएं देनी है और दुआएं लेनी है। भले कोई सफाई करने की भी सेवा करता हो, लेकिन जब किसी स्थान को साफ सुथरा देखते हैं और मन से निकलता है कि कितनी अच्छी सफाई की है, तो सफाई करने वाले के खाते में दुआएं जमा हो जाती हैं। बाबा ने कहा कि मर्यादा को तोड़ करके कभी किसी को सुख मत देना और मर्यादा पूर्वक कभी किसी को दुख भी मत देना। अगर ऐसा दुख देंगे तो वो भी दुख के खाते में जमा होगा, और मर्यादा तोड़कर जो सुख देंगे वो भी दुख के खाते में ही जमा होगा। और बाबा ने कहा कि ऊपर से दिखावे का सुख मत देना, दिल से सुख देना। मर्यादा पूर्वक दिल से जो सुख आत्मा को दिया जाता है वही सुख के खाते में जमा होता है। फिर बाबा ने कहा मान लीजिए आप चार्ज वाले हो और आपके पास कोई चीज लेने आता है, तो तंग होकर के चीज मत देना, खुशी खुशी से चीज देना। ये लेने आ गए, ये तो बार बार तंग करते हैं, ऐसे मत सोचना। वो अगर तंग करें तो भी आप हमेशा हर्षित रहना। बाबा ने कहा कि कई बार कोई चीज आपके पास होती नहीं है, देने की नहीं है, देनी है नहीं, आप दे नहीं सकते, हर्जा नहीं है, लेकिन जब आप उनसे मीठा बोलते हैं तो उन्हें महसूस होता है कि आधी चीज़ तो हमें मिल ही गई। तो प्यार से बोलो, आओ मीठे भाई, आओ मीठी बहन, क्या चाहिए, अच्छा देखेंगे, करेंगे, कुछ तो प्रबंध करेंगे। तो उनको लगेगा कि इस मीठी वाणी से हमें बहुत कुछ मिल गया। और देखने में ये भी आता है कि अगर देने की दिल होती है ना, तो चीज़ कहीं ना कहीं से आ ही जाती है, स्टॉक भर ही जाता है, लेकिन इसके लिए दिल बड़ी चाहिए। तो आप जो भी स्टॉक संभालते हैं, ड्रामा ने उसे संभालने के लिए आपको निमित्त बनाया है, तो जरूर आपकी कोई ना कोई विशेषता देखी है, तभी निमित्त बनाया है। बस जरूरत है उस विशेषता को निमित्त भाव से, निर्माण भाव से, स्नेह भाव से, सब आत्माओं की सेवा के लिए खुशी खुशी हर्षित चेहरे से यूज करना, काम में लगाना। जो आए वो आपके दर से खुश होकर के लौटे, ऐसा संकल्प रखना। ओम शांति।